सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, उसको समझने के लिए, उस पर मनन चिंतन करते हुए प्रभु अपने वचनों के द्वारा हम सबों से क्या कहता है उस बात को समझते हुए उसके अनुसार आचरण करने की कृपा मांगने के लिए, शक्ति सामर्थ्य मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं निमंत्रण देता हूं आप सभी लोगों को आज का वचन को सुनने के लिए। आज अक्टूबर की 27 तारीख है, शुक्रवार का दिन है और आज के दिन में प्रभु का वचन मुख्य रूप से हम सबों का आज के पहले पाठ में कहता है, जो रोमियों को लिखे हुए संत पौलुस के पत्र अध्याय 7 प्रसंग 18 से 25 के प्रसंग में यह कहता है, संत पौलुस कहता है, मैं जो भलाई करना चाहता हूँ वह नहीं कर पाता हूँ और जो बुराई मैं नहीं करना चाहता हूँ वही कर बैठता हूँ। इस आचरण को लेकर वो हम सबों को निमंत्रण देता है एक प्रकार से कि क्या हमारे जीवन में भी ऐसा होता है, जो हम चाहते हैं भलाई करने के लिए नहीं कर पाते, बल्कि जो बुराई नहीं करना चाहते वही कर बैठते हैं। तो इस प्रकार का व्यवहार अगर मेरे जीवन में है, मेरे आचरण में है, तो हमें भी आज के दिन में इस वचन को लेकर मनन चिंतन करने की आवश्यकता है कि ऐसा मेरे जीवन में क्यों हो रहा है। संत पौलुस ने इस बात पर विचार किया, मनन चिंतन किया और आत्मा से भरते हुए इन, इन आदतों से वो ऊपर उठे। उसके बाद जो प्रभु चाहते हैं, प्रभु का वचन चाहता है, प्रभु के बुलाहट के अनुसार जैसा जीवन बिताना है वैसा जीवन उसने बिताया। यानी कि हकीकत में हर एक इंसान के अंदर कमियां हैं, कमजोरियां हैं, दुर्बलताएं हैं, जिस वजह से हम लोग बार-बार वही गलती कर बैठते हैं जो हमें नहीं करना चाहिए। उदाहरण के लिए मान लो कोई नशा करने वाला व्यक्ति सोचता है मैं कल से नशा नहीं करूंगा, या फिर रात, अ, शाम को उसने नशा किया हो, सुबह उठ के वो तय करता है, सोचता है मैं आज से नशा नहीं करूंगा, लेकिन शाम होते होते फिर वही काम वो कर बैठता है जिसके लिए उसने सोचा कि नहीं करूंगा, वही कर बैठता है। इस प्रकार से अगर हम मनन चिंतन करें, अलग-अलग लोगों के जीवन में अलग-अलग कमियां हैं, अलग-अलग प्रकार के दुर्बलताएं हैं, अलग-अलग प्रकार की कमजोरियां हैं, अलग-अलग प्रकार की बुरी आदतें हैं, जिसको हम सोचते हैं आगे से ऐसा नहीं करेंगे, ऐसा बातचीत नहीं करेंगे, ऐसा व्यवहार नहीं करेंगे, ऐसा कार्य नहीं करेंगे, सोचते हैं, तय कर लेते हैं, लेकिन अनुभव क्या है, बहुत बार हम लोग उसका विपरीत कर बैठते हैं। जो बुराई नहीं करना चाहते हैं वही कर बैठते हैं। इस बात को लेकर हम आज के दिन में और गहराई से मनन चिंतन करें। यही, यही इस विषय को लेकर आज के सुसमाचार में प्रभु हम सबों से बातें करता है। जैसे यहाँ पर लिखा है लूकस का सुसमाचार अध्याय बारह पद संख्या चौवन से उनसठ तक, ईसा ने लोगों से कहा, यदि तुम पश्चिम से बादल उमड़ते देखते हो तो तुरंत कहते हो वर्षा आ रही है, और ऐसा ही होता है। जब दक्षिण की हवा चलती है तो कहते हो लू चलेगी, और ऐसा ही होता है। तो इस प्रकार का उदाहरण प्रभु हमारे सम्मुख देते हैं। यानी कि, अ, इस प्रकृति के नियम को, प्रकृति के, अ, जो भी निशाना है, जो भी निशानी है, जो भी संकेत है, उन सबों को हम पहचान लेते हैं, समझ में लेते हैं, उसमें क्या होने वाला है, ये सब वैसे के वैसे होता है। यानी कि आज के युग में वैज्ञानिक, अ, वैज्ञानिक तरीके से हम लोगों का विकास हुआ है। अ, बहुत सारी सुख सुविधा की चीज़ों को हम लोगों ने अपना लिया है, इसलिए, अ, ज़िंदगी बहुत आसान हुई है। लेकिन हकीकत में जो चाहिए उस बात को हम लोग नहीं समझ पाए। यही बात प्रभु हमारे सम्मुख आज के सुसमाचार के द्वारा रखता है। यानी ये ठीक है, ये जानना भी है, विकास होना भी है, वैज्ञानिक तरीके से हमें जानना, समझना, जीवन बिताना, ये भी सही है। लेकिन उससे भी महत्वपूर्ण बात समय की पहचान करना, ये इस बात को लेकर प्रभु हम सबों से बातें करते हैं। इसलिए प्रभु कहता है, ढोंगियों, यदि तुम आकाश और पृथ्वी की सूरत पहचान सकते हो तो इस समय के लक्षण क्यों नहीं पहचानते? समय के लक्षण पहचानने के लिए प्रभु हमें बुलाता है। समय का लक्षण यानी कि वर्तमान समय में क्या हो रहा है, वर्तमान समय में मेरे जीवन में क्या हो रहा है, किस प्रकार का जीवन मैं व्यतीत कर रहा हूँ, किस प्रकार से मेरा परिवार जी रहा है, परिवार में क्या गतिविधियाँ चल रही हैं, व्यक्तिगत जीवन में क्या-क्या, अ, गतिविधियाँ हो रही हैं, व्यक्तिगत जीवन में क्या आदतें, क्या स्वभाव, क्या किस प्रकार की मानसिकता से मैं बढ़ रहा हूँ, मेरा परिवार, परिवार के लोग, बच्चे विशेष रूप से किस प्रकार के वातावरण में पल रहे हैं, किस प्रकार किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, ये है समय। इस समय पर हमें विचार करने के लिए प्रभु हमें बुलाता है, क्योंकि अगर समय को नहीं पहचानेंगे, मैं किस दिशा में जा रहा हूँ, किस विचारधारा के साथ आगे बढ़ रहा हूँ, किस प्रकार के मेरे कार्यकलाप हैं, किस प्रकार के मेरा व्यवहार है, किस प्रकार से मेरा परिवार, परिवार के लोग, बच्चों का व्यवहार है, इस बात पर नज़र नहीं रखूँगा तो दुर्घटना हो सकती है। इसलिए प्रभु हम सबों को निमंत्रण देता है कि हम समय की मांग को पहचानें।
वर्तमान समय को, मांग को पहचानें। और वर्तमान समय में अगर हम चारों ओर दृष्टि लगा के देखें दुनिया में, आज के दिन में क्या है, स्वार्थ भरा हुआ है, नफरत बढ़ रहा है, प्रेम का अभाव है। परिवार में पांच लोग हैं, लेकिन पांच लोगों के बीच में भी वो प्यार भरा संबंध नहीं है, वो मधुर संबंध नहीं है, वो उदारता का स्वभाव नहीं है। मैं बड़ा हूँ तू छोटा, इस प्रकार का बातें बहुत बार जब परिवार में आती हैं, वहाँ पर क्लेश, लड़ाई, झगड़ा हो जाता है। पहले परिवार के सभी लोग एक प्रकार के एक दूसरे के सहयोगी थे, पिता की बात सारे बच्चे मानते थे, माता का आदर सम्मान करते थे, लेकिन आज के दिन में ऐसा नहीं होता है। इसी बात पर ध्यान देने के लिए प्रभु हमें बुलाता, अगर ऐसे बातों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा तो निश्चित रूप से हर एक व्यक्ति का आध्यात्मिक स्तर घटता जाएगा, पारिवारिक जीवन का आध्यात्मिक स्तर गिरता जाएगा और हम धीरे धीरे कहाँ जाएंगे? हम स्वर्ग के रास्ते पर नहीं जाएंगे, हम नरक के रास्ते पर जाएंगे। इसलिए प्रभु आज के दिन में हम सबों को जगाता है, हम सबों को बुलाता है और कहता है, समय की मांग को पहचानो। बाकी सारे चीज़ें ठीक हैं, लेकिन समय की मांग को जब तक नहीं पहचानोगे तब तक हम सही दिशा में आगे नहीं बढ़ सकते। प्रभु हम सबों को ये बात आज के दिन में सिखाता है। इसलिए सबसे पहले आज के दिन में मनन चिंतन करने का विषय हम सबों के लिए, वर्तमान समय को पहचानो। वर्तमान समय में हम लोग, जैसे कि मैंने बताया, चारों तरफ से नफरत, ईर्ष्या, जलन, भेदभाव, स्वार्थ की बातें चल रही हैं और ऐसे में सर हर एक व्यक्ति का नुकसान है। समाज का एक प्रकार विकास नहीं हो रहा। आध्यात्मिक जीवन में दे, देखा जाए आर्थिक रूप से विकास हो रहा होगा, वैज्ञानिक तरीके से विकास हो रहा, लेकिन आध्यात्मिक जीवन का विकास कुंठित हो रहा दिन प्रतिदिन। इसलिए हम लोग सुनते हैं आज के दिन में, आज इस जगह पर युद्ध चल रहा है, उस जगह पर वहाँ पर अत्याचार हो रहा है, उस जगह पर शोषण हो रहा है, इस जगह पर आ, और कोई बातें हैं अशांति फैलाने वाली। ये चारों तरफ से हम देख रहे हैं। ये सारे चिन्हों को देखते हुए, इस समय में जो वर्तमान समय में जो घटित हो रहा है उसको समझते हुए हमें उस ईश्वर की ओर अभिमुख होने की ज़रूरत है, क्योंकि हर सुख में, हर दुख में, हर संकट में, हर बीमारी में, हर परेशानी में वह ईश्वर ही एकमात्र हमारा सहारा है। उस ईश्वर की ओर हम अभिमुख अभिमुख हो जाएं और उस ईश्वर से लिपटे रहें, उस ईश्वर से लिपटे रहें, तब जाके हम सही दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। हमारे जीवन में असली सुख सुविधा आ सकती है। ये दुनिया के चार दिन का सुख सुविधा, वैज्ञानिक तत्वों के विकास के वजह से जो सुख सुविधा हमें आज के दिन में प्राप्त है वो क्षणभंगुर है। असली सुख, असली सुविधा, असली शांति और असली प्रेम आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ने से ही आध्यात्मिक मूल्य और सिद्धांतों से आगे बढ़ने से हमें बढ़ने से हमें प्राप्त हो सकता है। इसलिए इस समय को पहचानने के लिए प्रभु हमें बुलाता है। जिस प्रकार से संत पौलुस कहता है, जो मैं भलाई करना चाहता हूँ नहीं कर पाता हूँ, बल्कि जो बुराई नहीं करना चाहता हूँ वही करता हूँ। इसलिए अगर हमारे जीवन में ऐसा ही हो रहा है, हम चाहते तो हैं कि हम सुबह उठें, प्रार्थना करें, बाइबल पढ़ें, हम चाहते तो हैं शाम को हम लोग इकट्ठा फिर बैठें, माला विनती करें, नहीं, नहीं होता है। बहुत लोगों से बातचीत में पता चला मुझे नहीं हो पाता। तय तो कर लेते हैं लेकिन उसको लागू नहीं कर पाते हैं। हम तय करते हैं हर इतवार को भी बलिदान में जाएंगे क्योंकि वो पवित्र, पवित्र दिन है, प्रभु का दिन है, साबत का दिन है, लेकिन नहीं होता है। बहुत बार लोग सोचते हैं साधना में जाने के बाद वापस आके आगे से हम बहुत अच्छा जीवन बिताएंगे, लेकिन नहीं हो पाता है। हम फिर गड़बड़ियाँ कर बैठते हैं, फिर वही गलतियाँ कर बैठते हैं, पाप में पड़ जाते हैं। इसलिए इस समय को पहचानने की ज़रूरत है। अपना व्यक्तिगत जीवन पर, पारिवारिक जीवन पर हम देखें, विचार करें, हम कहाँ हैं, किस जगह पर हैं, किस दिशा में जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, किस प्रकार की मानसिकता है, किस प्रकार का सोच विचार है। इन सभी बातों पर हम लोग मनन चिंतन करें। एक, एक सिद्धांत है, रुको, देखो और सीखो। हमें, हम भाग रहे हैं इस दुनिया में, भाग दौड़ में पड़े हुए हैं, रात दिन रात दिन व्यस्त हैं। छोटे बच्चे से लेके बड़े बूढ़े तक व्यस्त हैं। कोई काम नहीं तो मोबाइल लेके बैठे हैं, कोई काम नहीं तो च-, मोबाइल लेके बैठे हैं। समय कैसे बीतता पता नहीं चलता। या तो मोबाइल के द्वारा, अ, कोई वीडियो देख रहे हैं, या बातचीत कर रहे हैं, या फिर कोई फिल्म देख रहे हैं, या कोई क्रिकेट मैच देख रहे हैं, या कुछ वो कुछ भी देख रहे हैं। व्यस्त हैं, व्यस्त हैं, व्यस्त हैं, सब भाग दौड़ में व्यस्त हैं। इस भाग दौड़ के इस दुनिया में हमें रुकने की ज़रूरत है। रुकें और देखें मैं किस रास्ते पर हूँ, कहाँ तक पहुँचा हूँ, सही रास्ते पर हूँ या गलत रास्ते पर हूँ, सही, सही जगह पर हूँ, सही इलाके में हूँ, सही माहौल में हूँ। ये सब जानने की ज़रूरत है। रुकें, देखें। जब देखेंगे अगर सही नहीं है तो हम सही क्या सीखें। रुको, देखो और सीखो और सही रास्ते पर जाओ, सही शिक्षा ग्रहण करो, सही मानसिकता के साथ आगे बढ़ो, तब जाके जीत हमारी होगी। अन्यथा, अन्यथा वे समय की मांग को नहीं पहचानेंगे तो निश्चित रूप से आने वाले दिनों में संकट आएंगे, परेशानी आएगी, दुख आएंगे और ऐसे चुनौती भरे समय में हम टिक नहीं पाएंगे। इसलिए प्रभु हमें सचेत करता है, सावधान करता है कि हम समय की मांग को पहचानें। तो दूसरा बिंदु है आज के दिन में, अ, मनन चिंतन करने के लिए, समय के लक्षण को पहचानें। समय के लक्षण क्या-क्या हो रहा है इन दिनों में, मेरे जीवन में, पारिवारिक जीवन में, समाज में, कलीसिया के जीवन में, चारों तरफ से हमारे देश में क्या-क्या हो रहा है, किस प्रकार के मानसिकता से लोग बढ़ रहे हैं, किस प्रकार के कार्यकलाप चल रहे हैं, इस पर हमें मनन चिंतन करने की ज़रूरत है। हमारा विरोधी कोई इंसान नहीं है, बल्कि वो शैतान दहाड़ते सिंह की तरह विचरता रहता है, कब किसको फाड़ खाए, इसलिए उस शैतान की धूर्तता को भांपें, उसको जाने समझे और सतर्क रहें, सावधान रहें, अन्यथा वो हमारे व्यक्तिगत जीवन को, पारिवारिक जीवन को, कलीसिया के जीवन को बर्बाद कर देगा। इसलिए समय के लक्षण को हमें पहचानने की आवश्यकता है। तीसरी बात आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए प्रभु हमारे सम्मुख रखता है, उचित क्या है इस पर विचार करो। उचित क्या है इस पर विचार करो, विचार करो। व्यक्तिगत जीवन में मेरे लिए क्या उचित है, पारिवारिक जीवन में मुझे क्या उचित है, और इसमें हम लोग फर्क करें, क्या उचित है क्या उचित नहीं, क्या अच्छा है क्या अच्छा नहीं है, क्या सुंदर है क्या सुंदर नहीं है, क्या बेहतर है क्या बेहतर नहीं है। इसमें हम लोग फर्क देखें। जो उचित है, अच्छा है, नेक है, आदर्श है, उन सभी चीज़ों को अपनाएं, उन सभी चीज़ों में आगे बढ़ें। जो बुरा है, गलत है, बेकार है, फ़ायदे का नहीं है, हटाएं हमारे जीवन से, पारिवारिक जीवन से हटाएं, ताकि हम व्यक्तिगत जीवन में पवित्र हो जाएंगे, व्यक्तिगत जीवन में पवित्र हो जाएंगे, पारिवारिक जीवन में पवित्र हो जाएंगे और इस प्रकार से आगे बढ़ेंगे। तब हम निश्चित रूप से वो प्रभु के आनंद में हमेशा हम आनंदित रहेंगे। और चौथी बात हम सबों के लिए मनन चिंतन करने के लिए है कि आज का वचन प्रभु को, प्रभु का वचन हम सबों को बुलावा देता है। मनुष्य विज्ञान को तो समझ गया, विज्ञान को तो उसने स्वीकार किया, विज्ञान में से उसने तरक्की की, लेकिन आध्यात्मिक जीवन में क्या तरक्की की? अगर नहीं की, ये निमंत्रण है आध्यात्मिक रूप से हम तरक्की करें, आगे बढ़ें। इसके अतिरिक्त हमारे साथ जाने वाला कुछ भी नहीं है। जो अच्छे कर्म हैं, अच्छे विचार, अच्छे जीवन जो हमने जी, जिया है, वही हमारे साथ जाएगा। इसलिए भाइयों बहनों, प्रभु इसलिए कहता है, जब तुम, जब तुम अपने मुद्दे को लेकर न्याय के लिए जाओ, जाओगे, रास्ते में समझौता कर लो। प्रभु हालांकि समझौता करने के लिए अन्य कहीं पर नहीं बताता है, समझौता नहीं कि कॉम्प्रोमाइज़ ये, लेकिन यहाँ पर मुद्दे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ यानी कि समझौता करने के लिए प्रभु क्यों बताता है? क्योंकि अगर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे तो वहाँ पर लड़ाई झगड़ा बढ़ सकती है, दुश्मनी बढ़ सकती है, नफरत बढ़ सकती है, प्रेम कम हो सकता है। इसलिए प्रभु ने कहा वहाँ पर समझौता कर लो जहाँ प्रेम खतरे में है, भाईचारा खतरे में है, एक दूसरे के बीच में रिश्ता खतरे में है, वहाँ पर समझौता कर लो। यानी कि सफल जीवन बिताने के लिए मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ, साधना में जब मैं जाता हूँ लोगों को यही बताता हूँ, सफल जीवन बिताने के लिए कोई समुदाय में हो, कोई परिवार में हो, सफल जीवन बिताना हो तो क्या करना है। मैं बोलता हूँ, ज़रूरत पड़ने पर आंखों को बंद रखें, ज़रूरत पड़ने पर मुंह बंद रखें, ज़रूरत पड़ने पर कान बंद रखें। अगर ऐसा समझौता करेंगे, प्यार बना रहेगा, मोहब्बत बना रहेगा, आपसी रिश्ता बना रहेगा और अमन शांति से हम सभी आगे बढ़ेंगे, जी सकेंगे और प्रभु के महिमा देख पाएंगे। इसलिए आज के संदेश हम सभी ग्रहण करें, मनन चिंतन करें, उचित क्या है उसको हम करें। आइए हम प्रभु से प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर वचनों के लिए। सुंदर वचनों के द्वारा प्रभु आपने हम सबों को जीवन जीने की कला को सिखाया है, मनन चिंतन करने के लिए बुलाया है। रुको, देखो और सीखो, इस सिद्धांत के अनुसार अपने जीवन में हम हमारा जीवन को और बेहतर करने के लिए निमंत्रण दिया है। हम आपको धन्यवाद देते हैं। इसके अनुसार जीने के लिए प्रभु आपकी शक्ति, सामर्थ्य, आत्मा का अगुवाई हम सभी चाहते हैं। हम सबों की मदद कर दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।